बिधान सवा अध्यक्ष विपन सिंग परमार ने कहा कि धीरा से क्यारवा देवी टिला तक 13 किलोमेटर सड़क के बिस्तार और सुधार पर साड़े 10 क्रोड रुपे ब्यायक किये जा रहे हैं। परमार देवी टिला सड़क से चंगरक्षेत्र के लोगों को सुभधा होगी तो साथ ही आने वाले समय में धार्मिक पैटन को भी बड़ावा मिलेगा। यानि इस सड़क को बढ़िया सुंदर अच्छा बनाया जाएगा। और देवी के टिले तक पहुँचाया जाएगा। उस चंगरक्षेत्र के लोगों को बढ़िया सड़क मिलेगी और भगवान देवी जहां हजारों लोग पैदल चल करके पहुँचते थे। प्रेटन को बढ़ावा देने के लिए भी ये सड़क अच्छी सावित सिद्ध होगी। आज मैं ये काम शुरू हो चुका है, इसको देखने के लिए आया था, अच्छा काम शुरू हुआ है। प्रमार ने कहा कि सरकार हर बर्ग के उध्यान के लिए प्रतिवद है और सामाज के कमजोर और असहाई लोगों को मुख्यधारा में शामिल करना सरकार की सर्वोच प्रत्मिकता है। चीडन टू थिर्क बाया देवी टिला और बाथू खट के उपर एक पुल भी बनने वाला है। इसके उपर आठ करोड साथ लाक इकतर हाजार रुपया खर्च होगा टंडर परिक्रिया शुरू हो चुकी है। ये भी मैं आपको बताना चाहता हूँ। इंक्लूडिंग ब्रिज होगा बाथू पर ब्रिज बनाएंगे और जल्दी से जल्दी काम शुरू होने वाला है। दूसरा मैं ये बताना चाहता हूँ कि जो हमारा सपडूल है सुनू है एक ऐसा रोड जो बरसों से छूटा हुआ था। लंबी दूरी से होकर के लोगों को सपडूल गड या आगे ड्रो इत्यादी पहुंचना पड़ता था। अब उस सड़क के का भी नवाड ने पैसा सवकृत करवा दिया है लगभग नन्यानुए लाख एक करोड रुपया उसके उपर हम खर्च करने वाले हैं। पीसरा मैं ये बताना चाहता हूँ कि हम सड़कों को जीवन की ये रेखाए हैं। परोणा के कारण विकास की गती कुछ धिमी हुई है पर परदानमंत्री जी न कहा है अगर जीवन है तो जहान है अगर जीवन ही नहीं बचा तो जहान को जीने के सपने अधूरे रह जाएंगे। ये गती धीरे धीरे और दिकास की आगे बढ़ने वाली है मैं यही कहना चाहता हूँ मुझे आज धीरा में आने का मोका मिला और यहां सड़क को निरिक्षित करने का मोका मिला धन्यवाद।